तो आज इस वीडियो लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं 10 Important MCQ on Pathology तो जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा, लास्ट वीडियो लेक्चर में हम लोगों ने बात किया था बाइकेमिस्टर के Important MCQ as well as Microbiology के 10 Important MCQ के बारे में जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि लास्ट वीडियो लेक्चर में में एक क्वेशन पूछी थी कि जैसे कि मीजोफिलिक बैक्टर जो होते हैं उसका टेंप्रेचर रेंज कितना होता है तो बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था तो यह जैसे कि मैं कुछ नाम बता रही हूं जैसे कि जाबा रही ने पहले कमेंट किया था पर उसके बाद चंदन कुमार ने किया था और उसके बाद किया था मेडिसिन रिवीव लाइब ने वह बताया थे 20-25 डिग्री और हापिनान 30-40 बताया है सुरे स्थाकूर ने बताया है 37 डिग्री और फाइनली पूरा करेक्ट जो बताया है लाप्टिक कुमार स्रिकान जो कि बताया है 25-40 डिग्री सल्सेष गाइज मैं यहां पर बता दूं बहुत से बुक्स पर ऐसा लिखा हुआ है कि 25-40 डिग्री सल्सेष जो होता है बेक्टरिया का मतलब होता है तो यहां पर मैं बता दू थर्टी फाइव डिक्री जो रहता है वो अप्टिमम रेंज रहता है और इन बिटोइन ट्वेंटी फाइब से बीच में आप लोगों को एम से क्यों का आंसर लिखते ना है कि बहुत सारे बुक्स में यह वाला आंसर दिया गया है ठीक है तो जैसे कि यह जितने लोगों ने बताया है 30 से 40 तो मैं आप लोगों को बता दू 30 से 25 व्याद रख लो 25 से 40 होता है उसका जो नॉर्मल रेंज राइट उसका जो अप्रोप्रेट रेंज इन बीटूइन राइट इस वीडियो को आप लोगों को देख और भी बहुत सरे vacancy state चाहे वो central government का हो अगर आप लोग ट्रक करना चाहते हो तो वीडियो को end तक जरूर देखने है अगर वीडियो पसंद आए तो like भी कर देने आप चैनल पर पहली बार आये हो तो सब्सक्राइब जरूर कर ले ठीक है तो फिर चले चलते हैं without wasting your time आज को सब्सक्राइब करते हैं so the first question here which of the following assets is used in the electrolytic method for decalcification तो पहले हम लोगों को question को समझना है तो question यहाँ पर यह दियागा है decalcification कि आप लोगों ने मतलब पहले इस word को सुना है decalcification कहीं पर भी अगर डी लग जाता है इसका मतलब यह होता है कि remove ठीके तो यहाँ पर क्या remove होगा calcification यानि क्या remove होगा calcium remove होगा तो आप लोगों को पता है हमारे body में ऐसा कौन सा organ है कौन सा पाढ़े जिसके अंदर में calcium रहता है जैसे कि आप लोगों ने तो सुना ही होगा after the age of 40 हम लोगों को हमारे जो bone होते हैं उसको strengthen करने के लिए हमको doctor बोलते है कि calcium reach diet लेना जाहिए इसका मतलब यह होता है हमारे bones के अंदर calcium भरे हुए होते हैं तो यह जो calcium होता है उसको पहले तो remove करना है क्योंकि यह जो calcium है यह organ को या फिर bone को strong बनाता है तो यह अगर strong रहेगा organ तो हम लोग आगे जाके microdome cut नहीं कर सकेंगे इसी लिए decalcification is the important step necessary step इसको करना ही चाहिए ठीक है तो decalcification का मतलब होता है renewable of calcium ions तो इसी लिए हम लोग decalcification करते हैं in the histopathology lab तो histopathology जैसे के आप लोगों पता होगा stadiopathogenic tissue हम लोग उसको microscopic examination करते हैं जो disease tissue abnormal tissues होते हैं वो होता है histopathology तो वहां पर जितने सारे organs होते हैं हम लोग उसको क्या करते हैं microtomy cut करके thin slices of the tissue बना के हम लोग उसको microscope के अंदर देखते हैं लेकिन guys ये जो bony tissues होते हैं उसको हम लोग अच्छे से cut नहीं कर सकते हैं इसी लिए हम लोग इसको decalcification करते हैं लेकिन guys question यहाँ पर ये पूछा है which of the following acids is used in the electrolytic method तो बहुत सारे method होता है तो यहाँ पर पूछागा है electrolytic method के लिए कौन सा decalcifying agent use होता है क्योंकि normally जो हम लोग use करते हैं nitric acid guys HNO3 nitric acid हम लोग use करते हैं लेकिन electrolytic method के लिए हम कौन सा acid use करेंगा अगर आप लोगों को पता है तो आप लोग नीजे comment section में मेरे को बता सकते हो रही तो चलिए इसका answer देखते हैं इसका answer हो जाएगा option number A that is a formic acid formic acid एक ऐसा acid होता है which is used as a decalcifying agent in the electrolytic method of decalcification ठीक है वहाँ पर electrode रहेगा और current pass करके हम लोग क्या करेंगे ना उसके अंदर decalcification करेंगे ठीक है तो फिर चलते हैं यह question होने के बाद हम लोग next question देखते हैं next question जो है वो बहुत ही important है guys Harris, Mayor और उसके बाद Delafield, Ehrlich, Bullard and Bomber are all kinds of what? तो यह जितने सारे नाम में बताई हूँ जिसे आप लोगों ने देख लिया है कि यह सारे क्या होते हैं यूसिंस, methylene blue, hemotoxylins या फर musicalins तो guys इसका answer क् यह जितने सारे नाम है, इक किस के नाम हो सकते हैं? यूसिं के नाम हो सकते हैं, क्या या फर methylene blue के नाम हो सकते हैं? तो guys मैं यहाँ पर बता दूँ, इसका answer हो जाएगा option number C, hemotoxylins, आप लोगों ने देखा होगा, अपने lab में जो hemotoxylins होता है, हमारे lab में तो यहाँ पर Harris hem hemotoxylins हो रहा है, तो आपके lab में कौन सा hemotoxylins होता है, आप लोग मुझे comment करके बताइए, तो इसका answer हो जाएगा, यह जितने भी सारे होते हैं, all kinds of Harris में और these are all kinds of hemotoxylins, guys यह भी बहुत ही important question है, इसको थोड़ा ध्यान रखना है, ठीके? तो next question जो है, यह वाला question जो है, हम H&E stains, H&E का मतलब यहाँ पर होता है, आप लोग का hemotoxylins and eosin stain, so are prepared form, तो यह जो eosin होता है, आप लोग का H&E stain के लिए जो eosin होता है, यह कौन सा eosin होता है, तो जैसे कि आप लोग सारे option देख पा रहे हो, इसका option देख के आप लोग मेरे को यह बताइए, कि ऐसा कौन स eosin है, जो कि हम लोग H&E stain में use करते हैं, so the option are eosin y, eosin z, eosin c, as well as eosin r, so guys, अगर आप लोग को पता है, मुझे comment section पर जरूर बताएगा, तो इसका answer हो जाएगा, the option number a, that is eosin y, right, eosin y is the correct answer of this question, so चले काही चलते हैं, next question, थोड़ा सा बड़ा सा question है, आप लोगों को लग तो बहुत ही easy सा question है, तो question यह है, for fine needle aspirations, यानि FNAC, तो आप लोगों पता होगा, any abnormal tissue को जाहें, fluid को हम लोग क्या करते हैं, microscopic examination के लिए पहले तो FNAC करते हैं, FNAC का मतलब होता है, fine needle aspiration cytology, और उसके बाद अगर पता नहीं चलता है, और उसके बाद, surgery की बाद, हम लोग बायो से related है, for fine needle aspirations and thick cellular discharges or fluids, no centrifugation is required, ठीक है, while relatively watery, thin and hypocellular fluids, smear is prepared from, तो आप लोगों को यहाँ पे थोड़ा सा अपना दिमाग लगाना है, technical दिमाग लगाना है, क्योंकि आप लोग सारे technicians हो, तो आप लोगों को यहाँ पे यही दिमाग लगाना है, अगर, अगर आप लोगों का thick discharge है, फिर thick fluid जा रहा है, आप लोग क्या करते हैं, उसको smear बना लेते हो in the slide and उसके बाद उसको stain करके, आप लोग microscopic examination करते हो, लेकिन guys, अगर आप लोगों को पूरा आ जाता है, watery sample, watery specimen, पूरा जिसके अंदर में आप लोग कुछ भी ना कर पाओ, तो आप लोगों क्या करन पड़ता है, आपने ऐसा कभी सोचा है, अगर पूरा आप लोगों के लिए watery fluid आया है, thin fluid आया है, उसके अंदर से कौन सा tissue, कौन सा fluid आप लोग लेके उसको smear करोगे, क्योंकि आप लोग अगर smear करोगे, यह तो वस हो जाएगा, तो क्या आपने ऐसा सोचा है, कि इसको हम कैसे कर सकते हैं, तो options सारे जैसे कि centrifuge sediments, centrifuge supernatant, none of these, और option number d में दिया गया है, both of the above, इसको हम लोग क्या करते हैं, centrifuge ही करेंगे, क्योंकि watery liquid है, Watery liquid को हम लोग क्या करते हैं Centrifuse करने के बाद यहाँ पर option सारे जैसे की दिया गया है Centrifuse supernatant यानि जो हम लोग centrifuge करने के बाद जो upper surface रहता है उपर का जो हिस्सा होता है उसको बोलते हैं supernatant और उसके बाद नीचे जो bottom layer में रहता है So that is called centrifused sediments और उसके बाद आता है None of this या फिर बोथ अब देवब मतलब supernatant को भी लेना चाहिए As well as आप लोगों को sediment को भी लेना चाहिए तो guys आप लोगों को ने urine को तो at least आप लोगों ने centrifuge किया होगा तो आप लोगों को क्या लगता है इसका कौन सा portion लेना चाहिए आप लोग मुझे comment सकते हैं में जरूर बताइए तो इसका answer हो जाएगा उसको हम लोग क्या करता है न Thene liquid जो supernatant position में रह जाता है उसको हम लोग discard कर लेते है and we take the sediment sample the sample which is present in the bottom layer of the test tube ठीके तो guys यह question होने के बाद चले चलते है next question देखते है तो smear should be prepared and fixed immediately for cytology because तो cytology में आप लोगों ने देखा होगा जब efficiency करके हम लोग specimen या फर sample को collect कर लेते हैं उसके बाद हम लोग क्या करते हैं smear बना लेते हैं यह जो smear तुरंत बना लेते हैं क्या अगर हम लोग smear तुरंत ना बना के अगर बहुत time तक हम लोग क्या करते हैं वो sample को वो जो fluid को अगर बाहर रग लेंगे without preparing any smear क्या यह सही रहेगा अगर सही रहेगा तो क्यों रहेगा अगर सही नहीं रहेगा तो फिर क्यों रहेगा तो फिर यहाँ पर जैसे कि options है देख लेते हैं उसमें से आप लोगों को पता चल जाएगा Expoilated cells degenerate rapidly Expoilated cells may be blown away The nuclei of the cells get extruded from the cell Cytoplasm develops granularity तो option नबर ए का मतलब क्या है? इसको थोड़ा समझते हैं Expoilated cells degenerate rapidly जो cell हम लोग collect करें इस दर exfoliated cells ना है तो यह क्या हो जाता है? तुरंद degenerate या फिर breakdown हो जाता है क्या? या फिर exfoliated cells may be blown away ऐसा हो सकता है कि अब वो exfoliated cells जो है वो flow कर जाएंगे, blown away या फिर the nuclei of the cells get extruded from the cell ऐसा क्या हो सकता है कि वो cell को अगर हम लोग वो fluid को बाहर रख लेते हैं without preparing any smear वो सारे cells के जो nuclei होते हैं वो exclude हो जाएंगे वहां से या फिर आप लोगों को last option में दिया गया है cytoplasm develops granularity क्या फिर ऐसा हो सकता है जो cell cytoplasm है it will develop granularity मतलब आप ही वो granularity वो develop करेगा क्या ये हो सकता है तो guys आप लोगों को क्या लगता है इसका answer क्या हो जाता है हम लोग तुरंद FNSC collection करके हम लोग तुरंद smear बना लेते हैं और fix भी कर लेते हैं जिसको चाहिए होता है तो ऐसा हम लोग क्यों करते हैं अगर हम लोग नहीं करेंगे तो क्या problem हो जाएगा तो guys ये बहुत important question है guys ये भी OSSC exam में आये था हमारा तो इसका answer हो जाएगा option number A that is exploited cells degenerate rapidly ये क्या हो जाता है ना degenerate हो जाता है तुरंथी degenerate हो जाता है इसलिए guys हम लोग क्या करते हैं तुरंथी उसका smear बना लेते हैं ठीक है तो चलिए guys ये question होने के बाद हम लोग चलते हैं बहुत easy सा सवाल जो कि आप लोग तुरंथी इसका answer दे दोगे तो जिसका answer है for fluid cytology, fluid has to be collected in अगर आप लोग cytology में fluid cytology कर रहे हो तो आप लोगों को वो वाला जो fluid है किसके अंदर collection आप लोग कर सकते हो EDTA वाइल यानि ethylin diamond tetra acid anticoagulant जिसके अंदर में present है या फिर sodium citrate वाइल जिसको आप लोग क्या यूज करते हो 3.8% sodium citrate वाइल भी आप लोग यूज करते हो और उसके बाद plain वाइल यानि जिसके अंदर में कोई भी anticoagulant नहीं present होता है and finally है none of this या फिर S में से कोई भी आप लोग वाइल जो है वैक्यू टैनल जो है यूज नहीं कर सकते हो पर collecting fluid sample in fluid cytology तो आप लोगों को क्या लगता है इसका आंसर क्या हो जाएगा fluid cytology के लिए हम लोग fluid तो collect करेंगे क्या इसका भी coagulation हो सकता है क्या इसका coagulation होता है इसलिए क्या हमको anticoagulant यूज करना चाहिए या फिर blood के लिए ही सिर्फ anticoagulant यूज होता है या फिर हम लोग fluid को भी कुछ ऐसे fluid होंगे जिसके अंदर में हम लोग anticoagulant आड़ करके उसको coagulation से बचा सकते हैं तो आप लोग थोड़ा सोचिए कि coagulation क्या होता है क्या यह coagulating factors जो present होता है सेरम और प्लेजमा में यह इसके यह वाले fluid में भी present होता है क्या यह वाला fluid anticoagulant हम लोग आड़ करके उसको coagulation से बचा सकते है या फिर इसका coagulation ही नहीं होता मेरे को नहीं पता आप लोग मुझे comment सिक्षन में इसका अंसर जरूर बताएंगे ठीके तो इसका अंसर हो जाएगा option number C that is plain vile जब हमारा ये blood ही नहीं है तो इसका coagulation क्यों होगा? This is the fluid, right? तो fluid cytology के लिए हम लोग क्या use करते हैं? plain container use करते हैं, जिसके अंदर में कोई भी anticoagulant, कोई भी chemical नहीं होना चाहिए, नहीं तो it will affect the characteristic of that fluid, ठीके? तो फिर चलिए चलते हैं guys, next question काता है, ये question जो है special staining के उपर है, जैसे के आप लोग को नॉर्मल ही पता होगा, Catholicism में हम लोग hemotoxylant और eosin stain करते हैं, parp stain करते हैं, deep work stain करते हैं, ऐसे लेकिन बहुत सरे special staining भी होते हैं, जिसके parp stain हो गया, alcian blue stain हो गया, तो ये guys यहाँ पर question ये पूछा गया है, combine alcian blue as well as past technique is used to separate, तो यहाँ पर alcian blue एक stain होता है, ये क्या चीज़ को stain करता है, ये stain करता है acidic mucine को, ये stain करता है acidic mucine को जो के पहले music carbon stain होता था, लेकिन ये guys alcian blue stain में हम लोग acidic mucine को आप लोग क्या करते हो, stain करते हो, उसके बाद दिया गया है past stain, past यानि पर iodic skip, इसका fulltrum भी कभी कभार पूछ लेगा, आप लोग इसका spelling थोड़ा देख लिजे, पर iodic skip ये होता है past and use, ये use करते हैं हम लोग carbohydrate जैसे के glycogen जैसे चीज़ें को देखने के लिए ये special stain use होता है, लेकिन question यहाँ पर पूछा गया है, combined, मतलब दोनों मिला के combined alcian blue as well as past technique is used to separate, क्य के चीज़ें को ये separate करने के लिए ये दोनों combined होके ये जो stain use होता है, तो जैसे के option सारे आप लोग देख पा रहे हो, तो ये use होता है, ऐसा कौन सा stain को separate करने के लिए, alkaline mucine and neutral mucine, acid mucine या फिर neutral mucine, तो ये ऐसा कौन सा चीज़ें ये दोनों को separate करने के लिए use होता है, आ अब तक मैं इसका आंसर बता देते हूं, इसका आंसर हो जाएगा option number A, that is acidic mucin as well as neutral mucin को separate करने के लिए ये जो combined altian blue as well as past stain use होता है, ठीक है, अगर इस question में आप लोगो को कोई भी doubt लगते हैं, आप लोग मुझे comment करके बता सकते हो, ठीक है, तो guys हम लोग आके पहुंच गया ह next question है, IHC is most useful in, तो पहले हम लोगों को पता करना पड़ेगा कि ये IHC होता क्या है, IHC का मतलग होता है immunohistochemistry, तो immunohistochemistry में क्या होता है, और histopathology lab में, जो भी sample आता है, अगर इसमें हम लोगों को cancer मिलता है या फिर abnormal tissue cells दिखाए देते हैं, उसको हम लोग पूरा clarity लाने के लिए, confirmation के लिए हम लोग करते हैं, IHC immunohistochemistry, detects of markers, abnormal tissue markers, तो आप लोग ये पूछोगे कि ये marker क्या होता है, abnormal tissues के अंदर में एक marker present होता है, उसको detect करने के लिए हम लोग यूज करते हैं immunohistochemistry, जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा immunolosis में antison antibody reaction होता है, यहाँ पे भ normal tissues होते हैं, cancerous cells होते हैं, उसके अंदर में antison present होता है, and it contains the markers, और हम लोग बाहर से यहाँ पे antibody देते हैं, तो वहाँ पे जो staining होता है, या फिर जो reaction होता है, it will produce color, तो इससे पता चलता है कि इसके अंदर में cancerous cells present है, या फिर नहीं है, confirmation के लिए use होता है, IHC, बहुत important और necessary step होता है, तो यह most useful in, जहां कि, जैसे कि मैं already बता चुकी हूँ, options are infection, metabolic disorders, cancers and all of the above, इसका answer option number D, all of the above नहीं होगा, इसका answer हो जाएगा, option number B, this is the cancer, so the cancer is the correct answer of this question, ठीके, तो फिर चली चलते हैं, next question, next question, जो है, question के साथ ही उसका answer दिया गया है, अगर उसका meaning पता होतो, तो PSA is used for the cancer of cancer, बहुत एपके cancer होते हैं, बहुत सारे organs में cancer होते हैं, तो वहाँ, इस question पे पूछा गया है, PSA, यानि, आप लोग बताओगे मेरे को, इसका मतलब क्या होता है, क्योंकि, अगर मैं बता रहती हूँ, तो answer तो तुरंती पता चल जाएगा, तो options सारे देखके, आप ल समाग लगा सकते हो, बहुत ही easy, बहुत ही tricky सा सवाल है यह, तो क्या इसका answer हो जाएगा, तो इसका answer हो जाएगा, यह होता है, prostate specific antizen, यह जो cancer हम लोग किस चीज के लिए करेंगे, obviously prostate के लिए ही करेंगे तो इसलिए इसका answer हो जाएगा, option number A, that is the prostate, मज़ा आया ना, तो Anyway guys, next question के तरफ चलते हैं, next question आप लोगों के सामने यह दियागा है, which of the following electromagnetic radiation carries maximum risk, यह वाला question भी हमारे OCCC में आया था, लेकिन थोड़ा सा घुमा फिरा के आया था, तो इसलिए यह थोड़ा question भी आप लोगों को अच्छे से देखना है, तो जैसे कि electromagnetic radiation जो होता है, वो बहु electromagnetic radiation पर है, तो options आरे जैसे कि आप लोग देख पारे हो, alpha rays, gamma rays, beta rays, as well as x rays, so the answer of this question क्या होगा, आप लोग comment section में बताइए, तब तक मैं बता देते हूँ, इसका answer direct answer है, कोई भी, मतलब यहाँ पर कोई भी हम लोग सोच के, हम लोग इसका analyze कुछ नहीं करना है, option number B, that is the gamma ray, will be the correct answer of this question, यह सवाल के साथ हमारा जो है, इसका 10 important MCQ and pathology खतम हो जाता है, अगर आप लोग को कोई भी doubt होता है, आप लोग मुझे comment करके बता दीजे, अगर वीडियो पसंद आया, तो like करना, मत भूलना, और चनल को subscribe करके जाना, ठीक है, तो फिर आप लोग मुझे connect कोना चाहत और वहाँ पर discussion हो जाएगा, ताकि आगे जो examination vacancies आ रहे हैं, हम लोग उसके बारे में discussion कर सके, तो please comment down कि we want live classes, ठीक है, तब तक के लिए इस वीडियो का चीस देखते रही है, thank you